नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका टेरेस गार्डन चैनल पर फ्रेंट्स ये है हमारे एक देशी गुलाब का प्लांट ये देखिए आज हम इसको रिपोर्ट करने वाले हैं क्यूंकि हम इसको लाए थे नर्सरी से नर्सरी से लाए हुए हो गए हमें इसको तीन चार दिन और आज करेंगे हम इसको रिपोर्ट इसको करेंगे हम इस वाले गमले में रिपोर्ट और फ्रेंट्स इसमें ये दो हॉल हुए हैं तो इनको कवर करने के लिए हम इसमें रखते हैं ये एक कपड़ा जो कि एक जिन की पैंट का टुकड़ा है ये इस तरह से रख दिनगे इ नियुक्त आप हो चुकी है और जिस तरह से इसमें ये डंडी काली पड़ा हुई है सूकी हुई है तो इसको भी हमें प्लांट से अलग कर लेना है यह देखिए इस तरह से हमने इसको अलग कर लिया है अब हम इसको लगाने वाले हैं इस वाले पोट में इसको लगाने के लिए हम भर लेते हैं इसमें मिट्टी आपको हम थोड़ी मिट्टी डालने के बाद में दिखाते हैं इसको लगाने से पहले हम इसको इसके बाहर निकालते हैं मिट्टी को थोड़ा लूज पर लेते हैं यह देखिए वैसे तो इसको लूज करने की ज़रूरत नहीं है क्य apenas रेतीली मिट्टी में ही लगा हुआ है यह बहुत सॉफ्ट मिट्टी है फिर भी हम इसकी थोड़ी जड़ो को खोल लेते हैं यह देहिए और अब इसको हम रखके देखते हैं यह हमारा है खीक अब इसके इसमें डालते हैं थोड़ा नीचे एपसम सोल्ट ताकि हमारे प्लांट को है ना जोरी पोटिंग शोक ना कि नेम ख़ली इंटि फंगल पाउडर का काम करती है इससे जो भी हमारे मिट्टी में कोई भी फंगस वएगरा होगी तो इससे हमारे खतम हो जाएगी मिट्टी की फंगस तोफ्रेंट्स हम आना इसको भरने के बाद में दिखाते हैं आपको यह देखिए हमारा प्लांट हो क्धिकर वार हम sap exam intend एगर दीन चाहिए हैं तो नší नहीं कर पांद रहे हो गया देआए को चाहिए यह पूल कादब की टयार हम इसको रखते से हैं च्छाया में कम से कम चार पांस दिनों के लिए और फिर उसके बाद हमें इसमें कम से कम डेड़ या दो महीने तक खाद डालने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है क्योंकि हम इसमें ना इसकी मिट्टी में अच्छे तरह से जो गोबर खाद मिला चुके हैं अब डेड़ दो महीना तक कोई भी खाद देने की जरूरत नहीं है उसके बाद इसमें हम खाद देंगे और फ्रेंट्स ये देखिए इसमें ना कलिया भी आई हुई है हमारे देशी गुलाम में और बहुत ही जल्दी ये खिल जाएंगी और बहुत सुन्दर सुन्दर इसमें फ्लावरी होंगी फ्रेंट्स आज के लिए बस इतना ही फिर मिलते हैं किसी और नई जानकारी के साथ तब तक के लिए जैम आता दी